दोस्तों नमस्कार, Patliputra University PG semester one session 2023-25 और पीजी सेमेस्टर थर्ड सेशन 2022-24 के विद्यार्थी हैं। तो आप लोगों का एग्जामिनेशन फॉर्म फिल हो रहा है, आप सभी को पता है। लेकिन फॉर्म को भरने के दौरान कॉलेज में कौन कौन से Documents को आपको सबमिट करना होगा, इसको लेकर के इस वीडियो में हम चर्चा करेंगे। तो चलिए, और कुछ लोगों का ये भी सवाल था कि रजिस्ट्रेशन स्लिप डाउनलोड नहीं होता, उनके बारे में भी हम बातचीत करेंगे। कुछ लोगों का ये भी कमेंट था कि परीक्षा फॉर्म को भरने के लिए जो पेमेंट लगेगा वो कैसे पेमेंट करेंगे, ऑनलाइन पेमेंट करना होगा या फिर कैश पेमेंट करना होगा, इसको लेकर के भी इस वीडियो में चर्चा करेंगे। साथ ही साथ आप लोगों का परीक्षा का जो तिथि है वो चेंज होगा, यानी कि कहने का मतलब डेट बढ़ेगा या नहीं बढ़ेगा, उसको लेकर के भी हम बातचीत करेंगे। तो आज की डेट की यह जो अपडेट है आप लोगों के लिए बहुत ही महत्वपूर्ण है और ख़ास है, विशेष है। तो चलिए इस वीडियो में बने रहें, संपूर्ण जानकारी हम आपके साथ में रखना चाहेंगे। तो एक एक करके पूरा पूरा अपडेट देने का प्रयास करूँगा। सबसे पहले हम Documents के बारे में बातचीत करेंगे। तो यहाँ पे ध्यान से देखिएगा, Semester-1 के विद्यार्थी हैं तो आप लोगों का जो एडमिशन हुआ था उसका रसीद चाहिए, ठीक है, और पेमेंट स्लिप भी उसका चाहिए। उसके बाद आप लोगों को रजिस्ट्रेशन स्लिप चाहिए, यानी कि Semester-1 में जो स्टूडेंट Patliputra University से पार्ट थर्ड को कंप्लीट किए थे, यानी कि पार्ट वन वाला ही रजिस्ट्रेशन स्लिप आपको लगेगा, ठीक है। और आप लोगों का पार्ट थर्ड का, ठीक है, पार्ट थर्ड का आप लोगों को रिजल्ट लगेगा और कास्ट सर्टिफिकेट ज़रूरी है देना, ठीक है, क्योंकि पेमेंट यहाँ पे आपको कम और ज़्यादा लग सकता है, इसलिए कास्ट सर्टिफिकेट आप लोग ज़रूर दीजिएगा, ठीक है। ये हो गया आपका Semester-1 के लिए। अब हम बात कर लेते हैं सेमेस्टर थर्ड के लिए। तो सबसे पहले तो एडमिशन स्लिप आपको लगेगा, ठीक है, कॉलेज में जो एडमिशन हुआ है उसका स्लिप सेमेस्टर थर्ड वाला लगेगा, ठीक है। वो रजिस्ट्रेशन स्लिप में आपको क्या करना है, जो ओल्ड वाला है, यानी कि आप लोगों पार्ट वन में जो Patliputra University से होंगे तो पार्ट वन में जो रजिस्ट्रेशन स्लिप था वही लगेगा, या फिर आप किसी अन्य विश्वविद्यालय से पार्ट थर्ड को कंप्लीट किए होंगे और पाटलिपुत्रा में रजिस्ट्रेशन किए होंगे पीजी में, ठीक है, तो वो रजिस्ट्रेशन स्लिप लग जाएगा, ठीक है। और आप लोगों का कास्ट तो लगना ही है। और रिजल्ट में आप लोग सेमेस्टर टू का रिजल्ट दे दीजिएगा, क्योंकि सेमेस्टर टू के रिजल्ट यदि आप देते हैं तो वहाँ पे सब कुछ मेंशन किया हुआ है, आपका जो है रोल नंबर भी मेंशन किया हुआ है, आपका फादर्स मदर्स नेम मेंशन किया हुआ है और आपका रजिस्ट्रेशन नंबर भी उस पर मेंशन किया हुआ है। तो यानी आप लोग रिजल्ट दे देते हैं सेमेस्टर थर्ड वाला, सेमेस्टर थर्ड के विद्यार्थी हैं तो सेमेस्टर टू का रिजल्ट देते हैं तो आपके लिए कोई दिक्कत नहीं होने वाला, लेकिन आपको कास्ट सर्टिफिकेट देना ही पड़ेगा, ठीक है, और आप लोगों को एडमिशन स्लिप देना पड़ेगा। यहाँ तक बात हो गया। लेकिन जैसे कि मैंने आपको बताया कि कुछ लोगों का ये भी कहना था कि रजिस्ट्रेशन डाउनलोड नहीं होता है, तो दोस्तों उन लोगों को रजिस्ट्रेशन डाउनलोड नहीं हो रहा जो Patliputra University से पहले से ही रजिस्ट्रेशन करा चुके हैं पार्ट वन में, ठीक है, या फिर जो बीएड किए होंगे उनके पास में रजिस्ट्रेशन होगा, ठीक है, तो वही रजिस्ट्रेशन से आपका काम चल जाएगा, दोबारा डाउनलोड नहीं होगा। डाउनलोड उन्हीं लोगों का हो रहा है जो किसी अन्य विश्वविद्यालय से पार्ट थर्ड को कंप्लीट किया और यहाँ फर्स्ट टाइम एडमिशन लिए हैं पीजी में, यानी कि पीजी से रजिस्ट्रेशन नहीं हुआ था तो उन्होंने रजिस्ट्रेशन किया, तब उन लोगों को रजिस्ट्रेशन डाउनलोड हो रहा है, ठीक है। तो यही मेन प्रॉब्लम है। अब बात हो गया कि कुछ लोगों का ये भी कहना कि पेमेंट जो है कैसे कटेगा। तो दोस्तों पेमेंट वैसे मेरे ख्याल से जो भी कटेगा आपको ऑफलाइन ही कटेगा, लेकिन कुछ जो है कॉलेज हैं अपना वेबसाइट के माध्यम से आप सभी से पेमेंट लेंगे तो वो अलग बात हो जाता है, ठीक है। और आप लोगों को एक चीज़ एक चीज़ और मैं आपको बोलना चाहूँगा, बताना चाहूँगा, आप लोग सेमेस्टर फर्स्ट हो या सेमेस्टर थर्ड के विद्यार्थी हों, ठीक है, तो फॉर्म को किस तरीके से भरना है उसको लेकर के इस वीडियो को आप लोग देख लीजिएगा। इसका लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा और इस वीडियो में मैंने हर एक चीज़ों को मैंने बताया कि कहाँ पे कैसे क्या कुछ भरना होता है, ठीक है। तो जो भी डाउट्स रहेगा, जो भी दिक्कतें रहेगा, आप मुझे कमेंट बॉक्स में मैसेज कर सकते हैं, मैं कोशिश करूंगा कि आपका रिप्लाई दे सकूं, ठीक है, और मैं देता भी हूं, ठीक है। तो जो भी क्यूरीज रहेगा वो आप हमसे पूछ सकते हैं और इस वीडियो को पूरा ज़रूर देखिएगा। जो मैं बोल रहा हूँ, जो बता रहा हूँ, उसे आपको फॉलो ज़रूर करना। कुछ लोग क्या करते हैं, देखते नहीं हैं, डायरेक्टली मैसेज कर देते हैं या कॉलिंग भी बहुत सारे लोग कर देते हैं। तो पहले देख लीजिए, समझ लीजिए, उसके बाद हमसे समझ में नहीं आता तो जा कर के आप हमसे बोलिएगा, ठीक है। तो आपको एक चीज़ और मैं बोलना चाहूँगा, प्रिंट आपको कहाँ से डाउनलोड करना है, तो इसी वीडियो में आपको ये जो वीडियो का लिंक दूंगा, ठीक है, उसी वीडियो में आपको अप्लाई वाला बटन मेंशन किया रहेगा, वहाँ पे डाउनलोड कीजिएगा तो डाउनलोड फॉर्म हो जाएगा, ठीक है। तो ये वाला फॉर्म को डाउनलोड कर लीजिएगा और इसमें जिस तरीके से मैंने भरा हूँ आप लोगों को पेन से ही भरना है, ठीक है। यहाँ पे मैं जो है टाइपिंग करके मैंने बताया, लेकिन आपको पेन से भरना है, ठीक है, और कॉलेज में जा कर के जमा कर देना। अब बात रह गया कि उन तमाम विद्यार्थी के लिए कि आपका जो है एग्जामिनेशन फॉर्म का डेट बढ़ेगा या नहीं बढ़ेगा, इसको लेकर के हम आपके साथ में जानकारी रखना चाहते हैं, ठीक है। तो चलिए दिखा देते हैं वेबसाइट को ओपन करके। दोस्तों इस वेबसाइट पे आइएगा और यहाँ पे जो डेट मेंशन किया गया था चार तारीख तक, ठीक है, लेकिन चार तारीख वैसे ही रविवार आ जाता है तो आपको कॉलेज बंद ही रहेगा, कुछ बहुत सारे लोगों का कॉलेज बंद रहता है, ठीक है। और ये जो फॉर्म जो भरने का जो था ऑनलाइन ही भरने का था, लेकिन लास्ट में जो है चेंज कर दिया गया किसी तकनीकी वजह से, इसलिए आप लोगों को जो है ऑफलाइन फॉर्म को भरना पड़ रहा है, ठीक है। और यहाँ पे अमाउंट मेंशन किया गया, जो भी अमाउंट यहाँ पे दिखाया गया इसी अमाउंट को आपको देना है, एक्स्ट्रा आपको देने की ज़रूरत नहीं है। अब बात रह गया, जैसा कि मैंने आपको बताया था कि आप लोगों को डेट बढ़ेगा कि नहीं बढ़ेगा, तो स्वाभाविक है कि डेट बढ़ना चाहिए। क्यों बढ़ना चाहिए? क्योंकि जिस दिन एक तारीख से फॉर्म को भरना स्टार्ट हुआ था, लेकिन लास्ट लास्ट रात यानी कि शाम को नोटिस आया, ठीक है, तो एक तारीख तो ऐसे ही पूरा पूरा ख़त्म हो गया। अब बचा दो तारीख, ठीक है, और तीन और चार, यानी कि फिर बीच एक दिन शनिवार हो जाता है, फिर रविवार हो जाता है, फिर सोमवार। तो स्वाभाविक है कि आपका डेट बढ़ना चाहिए और बढ़ेगा भी, ठीक है।
ठीक है। और यहाँ से डाउनलोड जो भी स्टूडेंट न्यू स्टूडेंट है उन लोगों का रजिस्ट्रेशन यहाँ से डाउनलोड होगा, ठीक है। जैसे कि मैं आपको बता दिया, आप लोग एग्जामिनेशन फॉर्म को ऑफलाइन भर के जमा कर दीजिएगा। उसके बाद आपको फॉर्म भराया या नहीं भराया उसको डाउनलोड करने का प्रोसेस और वो जो रसीद होता है उसे डाउनलोड करने के लिए आपको यहाँ से करना होगा। वो मैं नेक्स्ट वीडियो के माध्यम से मैं आपको बता दूंगा किस तरीके से आपको डाउनलोड करना होता है। फिलहाल के लिए Patliputra University के टेलीग्राम चैनल से जुड़ना चाहते हैं तो चैनल वाला बटन पर क्लिक करके ज्वाइन कर सकते हैं। वहीं पाटलिपुत्र विश्वविद्यालय के टेलीग्राम ग्रुप से जुड़ना चाहते हैं तो ग्रुप वाला बटन पर क्लिक करके जुड़ सकते हैं। वहीं नीचे आकर के व्हाट्सएप ग्रुप से भी जुड़ सकते हैं। जो भी अपडेट आएगा, जो भी डेट चेंज किए जाएंगे वो यहाँ पे आपको देखने को मिल जाएगा, ठीक है। यहाँ पे सब कुछ चेंज आपको देखने को मिल जाएगा, तो आपको टेंशन लेना नहीं है। तो इस वीडियो के माध्यम से मैंने हर एक पहलू पर आपके साथ में बातचीत करने का प्रयास किया हूँ। वीडियो कैसा लगा कमेंट बॉक्स में मैसेज जरूर कीजिएगा, रिप्लाई ज़रूर दीजिएगा, ठीक है। धन्यवाद।